नमस्कार, आप सुन रहे हैं उपन्यास chandrakanta का भाग चौथा। अब तक आपने जाना कि क्रूर सिंह की चालाकियों का घड़ा फूट चुका है। महाराज जय सिंह ने ये आदेश दे दिया है कि उसके घर को लूट लिया जाए और उसके घर वालों को राज्य से बाहर कर दिया जाए। तो क्या अब chandrakanta और वीरेंद्र सिंह का मिलन हो पाएगा? जानने के लिए सुने उपन्यास के इस भाग को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। क्रूर सिंह की तबाही का हाल शहर भर में फैल गया। महारानी रत्नगर्भा, जो कि chandrakanta की माँ है, और chandrakanta इन सभी ने भी सुना। कुमारी और चपला को भी बड़ी खुशी हुई। जब महाराज महल में गए तो हँसी हँसी में महारानी ने क्रूर सिंह का हाल पूछ लिया। महाराज ने कहा, वह बड़ा बदमाश तथा झूठा था, मुफ्त में लड़की को बदनाम करता था। महारानी ने बात छेड़कर कहा, आपने क्या सोचकर वीरेंद्र का आना जाना बंद कर दिया? देखिए, ये वही वीरेंद्र है जो लड़कपन से जब chandrakanta पैदा भी नहीं हुई थी, यहीं आता और कई कई दिनों तक रहा करता था। जब ये पैदा हुई तो दोनों बराबर खेला करते और इसी से इन दोनों की आपस की मोहब्बत भी बढ़ गई। उस वक्त ये भी नहीं मालूम होता था कि आप और राजा सुरेंद्र सिंह कोई दो हैं या नौगढ़ या विजयगढ़ दो रजवाड़े हैं। सुरेंद्र सिंह भी बराबर आप ही के कहे मुताबिक चला करते थे। कई बार आप कह भी चुके थे कि chandrakanta की शादी वीरेंद्र के साथ कर देनी चाहिए। ऐसे में मेल मोहब्बत और आपस के बनाव को उस दुष्ट क्रूर ने बिगाड़ दिया और दोनों के चित्त में मैल पैदा कर दिया। महाराज ने कहा, हाँ, मैं हैरान हूं कि मेरी बुद्धि को क्या हो गया था। मेरी समझ पर पत्थर पड़ गए। कौन सी बात ऐसी हुई जिससे सबब से मेरे दिल से वीरेंद्र सिंह की मोहब्बत जाती रही। हाय, इस क्रूर सिंह ने तो गजब ही किया। इसके निकल जाने पर अब मुझे मालूम होता है। महारानी ने कहा, देखें अब वह चुनारगढ़ में जाकर क्या करता है। जरूर महाराज शिवदत्त को भड़काएगा और कोई नया बखेड़ा पैदा करेगा। महाराज ने कहा, खैर देखा जाएगा, परमेश्वर मालिक है। उस नालायक ने तो अपनी भरसक बुराई में कुछ भी कमी नहीं की। ये कहकर महाराज महल के बाहर चले गए। अब उनको ये फिक्र हुई कि किसी को दीवान बनाना चाहिए, नहीं तो काम न चलेगा। कई दिन तक सोच विचार कर हरदयाल सिंह नामी नायब दीवान को मंत्री की पदवी और खिलत दी। ये शख्स बड़ा ईमानदार, नेक बख्त, रहम दिल और साफ तबीयत का था। कभी किसी का दिल उसने नहीं दुखाया था।
क्रूर सिंह को बस एक यही फ़िक्र लगी हुई थी कि जिस तरह बने वीरेंद्र सिंह और तेज सिंह को मार डालना ही नहीं चाहिए, बल्कि नौगढ़ का राज्य ही गारत कर देना चाहिए। नाजिम को साथ लिए चुनारगढ़ पहुँचा और शिवदत्त के दरबार में हाजिर होकर नज़र दिया। महाराज इसे बखूबी जानते थे, इसलिए नज़र लेकर हाल पूछा। क्रूर सिंह ने कहा, महाराज जो कुछ हाल है मैं एकांत में कहूँगा। दरबार बर्खास्त हुआ। शाम को तकलिए में महाराज ने क्रूर को बुलाया और हाल पूछा। उसने जितनी शिकायत महाराज जयसिंह की करते बने की और ये भी कहा कि लश्कर का इंतज़ाम आजकल बहुत खराब है। मुसलमान सब हमारे मेल में हैं। अगर आप चाहें तो इस समय विजयगढ़ को फतेह कर लेना कोई मुश्किल बात नहीं। chandrakanta महाराज जयसिंह की लड़की भी जो खूबसूरती में अपना कोई सानी नहीं रखती, आप ही के हाथ लगेगी। ऐसी ऐसी बहुत सी बातें कह उसने महाराज शिवदत्त को उसने पूरे तौर से भड़काया। आखिर महाराज ने कहा, हमको लड़ने की अभी कोई ज़रूरत नहीं। पहले हम अपने अयारों से काम लेंगे, फिर जैसा होगा देखा जाएगा। मेरे यहाँ छह अयार हैं, जिनमें से चारों अयारों के साथ पंडित जगन्नाथ ज्योतिषी को तुम्हारे साथ कर देते हैं। इन सभी को लेकर तुम जाओ, देखो तो ये लोग क्या करते हैं। पीछे जब मौका होगा, हम भी लश्कर लेकर पहुँच जाएँगे। उन अयारों के नाम थे पंडित बद्रीनाथ, पन्नालाल, राम नारायण भगवान दत्त और घसीटा सिंह। महाराज ने पंडित बद्रीनाथ रामनारायण और भगवान दत्त इन चारों को जो मुनासिब था कहा और इन लोगों को क्रूर सिंह के हवाले किया। अभी ये लोग बैठे ही थे कि एक चौबदार ने आकर अर्ज़ किया, महाराज, ड्योढ़ी पर कई आदमी फरियादी खड़े हैं। कहते हैं, हम लोग क्रूर सिंह के रिश्तेदार हैं। इनके चुनारगढ़ जाने का हाल सुनकर महाराज जयसिंह ने घर बाहर लूट लिया है और हम लोगों को निकाल दिया है। उन लोगों के लिए क्या हुक्म है? ये सुनकर क्रूर सिंह के होश उड़ गए। महाराज शिवदत्त ने सभी को अंदर बुलाया और हाल पूछा। जो कुछ हुआ था उन्होंने बयां किया। इसके बाद क्रूर सिंह और नाजिम की तरफ़ देखकर अहमद भी तो आपके पास आया है। नाजिम ने पूछा, अहमद, वह कहाँ है? यहाँ तो नहीं आया। सभी ने कहा, वाह, वहाँ तो घर पर गया था और यह कहकर चला गया कि मैं चुनारगढ़ जाता हूँ।
नाजिम ने कहा, बस मैं समझ गया, वह ज़रूर तेज सिंह होगा, इसमें कोई शक नहीं। उसी ने महाराज को भी खबर पहुंचाई होगी, ये सब फसाद उसी का है। ये सुन क्रूर सिंह रोने लगा। महाराज शिवदत्त ने कहा, जो होना था सो हो गया, सोच मत करो, देखो इसका बदला जयसिंह से मैं लेता हूँ कैसे। तुम इसी शहर में रहो, हमाम के सामने वाला मकान तुम्हें दिया जाता है, उसी में अपने कुटुंब को रखो, रुपए की मदद सरकार से हो जाएगी। क्रूर सिंह ने महाराज के हुक्म के मुताबिक उसी मकान में डेरा जमाया। कई दिन बाद दरबार में हाजिर होकर क्रूर सिंह ने महाराज से विजयगढ़ जाने के लिए अर्ज़ किया। सब इंतज़ाम हो ही चुका था। महाराज ने मैं चारों अय्यार और पंडित जगन्नाथ जोशी के साथ क्रूर सिंह और नाजिम को विदा किया। अय्यार लोग भी अपने अपने सामान से लैस हो गए। कई तरह के कपड़े लिए। बटुआ अय्यारी का अपने अपने कंधे से लटका लिया। खंजर बगल में लिया। जोशी जी ने भी पोथी पत्रा आदि और कुछ अयारी का सामान ले लिया, क्योंकि वह थोड़ी बहुत अयारी भी जानते थे। अब यह शैतान का झुंड विजयगढ़ की तरफ़ रवाना हुआ। इन लोगों का इरादा नौगढ़ जाने का भी था। देखिए कहाँ जाते हैं और क्या करते हैं। वीरेंद्र सिंह और तेज सिंह नौगढ़ के किले के बाहर निकल बहुत से आदमियों को साथ लिए चंद्रप्रभा नदी के किनारे बैठे शोभा देख रहे थे। एक तरफ़ से चंद्रप्रभा, दूसरी तरफ़ से करमनाशा नदी बहुत नहाई हुई, बहती हुई आई है और किले के नीचे दोनों का संगम हो गया है, जहाँ कुमार और तेज सिंह बैठे हैं। नदी बहुत चौड़ी है और उस पर साखू का बड़ा भारी जंगल है, जिसमें हज़ारों मोर तथा लंगूर अपनी अपनी बोलियों और किलकारियों से जंगल की शोभा बढ़ा रहे हैं। कुंवर वीरेंद्र सिंह उदास बैठे हैं। chandrakanta के विरे में मोरों की आवाज़ तेज सी लगती है। लंगूरों की किलकारी वज्र सी मालूम होती है। शाम की धीमी धीमी ठंडी हवा लूका काम करती है। चुपचाप बैठे नदी की तरफ़ देख ऊँची सांस ले रहे हैं। इतने में एक साधु रामरस से रंगी हुई कफनी पहने रामनंदी तिलक लगाए, हाथ में खंजरी लिए कुछ दूर नदी के किनारे बैठा हुआ ये गाता दिखाई पड़ता है।
गए चुनारगढ़ क्रूर बहुरंगी लाए चार चितारी। संग में उनके पंडित देवता जो हैं सगुन बेचारी। इनसे रहना बहुत संभल के, रसल अल चले अतिकारी। क्या बैठे हो तुम बेफिक्रे, काम करो कोई भारी। ये आवाज़ कान में पड़ते ही तेज सिंह ने गौर से उस तरफ़ देखा। वह साधु भी नहीं, इन्हीं की तरफ़ मुँह करके गा रहा था। तेज सिंह को अपनी तरफ़ देखते दांत निकालकर दिखला दिए और उठ के चलता बना। वीरेंद्र सिंह अपनी chandrakanta के ध्यान में डूबे हैं। उनको इन सब बातों की खबर ही नहीं। वे नहीं जानते कि कौन गा रहा है या किधर से आवाज़ आ रही है। एक टक नदी की तरफ़ देख रहे हैं। तेज सिंह ने बाजू पकड़कर हिलाया। कुमार चौंक पड़े। तेज सिंह ने धीरे से पूछा, कुछ सुना? कुमार ने कहा, क्या नहीं तो कहो। तेज सिंह ने कहा, उठिए अपनी जगह पर चलिए, जो कुछ कहना है वही एकांत में कहेंगे। तेज सिंह ने कहा, वीरेंद्र सिंह संभल गए और उठ खड़े हुए। आज दोनों आदमी धीरे धीरे किले में आए और अपने कमरे में जाकर बैठे। अब एकांत है, सिवाय इन दोनों के इस समय इस कमरे में कोई नहीं है। वीरेंद्र सिंह ने तेज सिंह से पूछा, कहो, क्या कहने थे? तेज सिंह ने कहा, सुनिए, ये तो आपको मालूम हो ही चुका है कि क्रूर सिंह महाराज शिवदत्त से मदद लेने चुनारगढ़ गया है। अब उसके वहाँ जाने का क्या नतीजा निकला वह भी सुनिए। वहाँ से शिवदत्त ने चार अय्यार और एक जोशी को उनके साथ कर दिया है। वह जोशी बहुत अच्छा रमल फेंकता है। नाजिम पहले से उसके साथ है। अब इन लोगों की मंडली भारी हो गई। ये लोग कम फसाद नहीं करेंगे। इसलिए मैं मैं अर्ज़ करता हूँ कि आप संभल कर रहिए। मैं अब काम की फ़िक्र में जाता हूँ। मुझे यकीन है कि उन अयारों में से कोई ना कोई ज़रूर इस तरफ़ भी आएगा और आपको फंसाने की कोशिश करेगा। आप होशियार रहिएगा और किसी के साथ कहीं ना जाइएगा, न किसी का दिया कुछ खाइएगा, बल्कि इत्र फूल वगैरह भी कुछ दे तो मत सूंघिएगा। और इस बात का भी ख्याल रखिएगा कि मेरी सूरत बना के भी वे लोग आए तो ताजुब नहीं। इस तरह आप मुझको पहचान लीजिएगा। देखिए, मेरी आँख के अंदर नीचे की तरफ़ ये एक तिल है, जिसको कोई नहीं जानता। आज से लेकर दिन में चाहे जितनी बार जब भी मैं आपके पास आया करूँगा, इस तिल को छिपे तौर से दिखलाकर अपना परिचय आपको दिया करूँगा। अगर ये काम मैं ना करूँ तो समझ लीजिएगा कि धोखा है। और भी बहुत सी बातें तेज सिंह ने समझाई, जिनको खूब गौर के साथ कुमार ने सुना और तब पूछा, तुमको कैसे मालूम हुआ कि चुनारगढ़ से इतनी मदद इसको मिली है?
तेज सिंह ने कहा, किसी तरह मुझको मालूम हो गया, उसका हाल भी कभी आप पर ज़ाहिर हो जाएगा। अब मैं रुखसत होता हूँ। राजा साहब या मेरे पिता मुझे पूछें तो जो मुनासिब हो कह दीजिएगा। पहर रात रहे, तेज सिंह अयारी के सामान से लैस होकर वहाँ से रवाना हो गया। चपला बाला दवे के लिए मर्दाने भेष में शहर से बाहर निकली। आधी रात बीत गई थी। साफ़ छिटकी हुई चांदनी देख एकाएक जी में आया कि नौघर चलूँ और तेज सिंह से मुलाकात करूँ। इसी ख्याल से कदम बढ़ाए, नौगढ़ की तरफ़ चली। उधर तेज सिंह अपनी असली सूरत में अयारी के सामान से सजे हुए विजयगढ़ की तरफ़ चले आ रहे थे। इत्तेफाक से दोनों की रास्ते ही में मुलाकात हो गई। छपला ने पहचान लिया और नज़दीक जाकर अपनी असली बोली में पूछा, कहिए आप कहाँ से आ रहे हैं? तेज सिंह ने बोली से चपला को पहचाना और कहा, वाह वाह, क्या मौके पर मिल गई? नहीं तो मुझे बड़ी मेहनत तुमसे मिलने के लिए करनी पड़ती, क्योंकि बहुत सी ज़रूरी बातें कहनी थी। आओ इस जगह बैठो। एक साफ़ पत्थर की चट्टान पर दोनों बैठ गए। चपला ने कहा, कहो वह कौन सी बातें हैं? तेज सिंह ने कहा, सुनो, ये तुम जानती ही हो कि क्रूर सिंह चुनारगढ़ गया है। अब वहाँ का हाल सुनो। चार अय्यार और एक पंडित जगन्नाथ जोशी को महाराज शिवदत्त ने मदद के लिए उसके संग कर दिया है और वे लोग यहाँ पहुँच गए हैं। उनकी मंडली अब भारी हो गई है और इधर हम तुम दो ही हैं, इसलिए अब हम दोनों को बड़ी होशियारी करनी पड़ेगी। वे अयार लोग महाराज जयसिंह को भी पकड़ ले जाएँ तो तासुब नहीं। chandrakanta के वास्ते तो आए ही हैं। इन्हीं सब बातों से तुम्हें होशियार करने में मैं चला था। चपला ने पूछा, फिर अब क्या करना है? तेज सिंह ने कहा, एक काम करो, मैं हरदयाल सिंह नए दीवान को पकड़ता हूँ और उसकी सूरत बनाकर दीवान का काम करूँगा। ऐसा करने से फौज और सब नौकर हमारे हुक्म में रहेंगे और मैं बहुत कुछ कर सकूँगा। तुम भी महल में होशियारी के साथ रहना और जहाँ तक हो सके एक बार मुझसे मिला करना। मैं दीवान तो बना रहूँगा ही, मिलना कुछ मुश्किल तो होगा नहीं। बराबर असली सूरत में मेरे घर अर्थात हरदयाल सिंह के यहाँ मिला करना। मैं उसके घर में भी उसी की तरह रहा करूँगा। इसके अलावा और भी बहुत सी बातें तेज सिंह ने चपला को समझाई। थोड़ी देर तक चहल रही। इसके बाद चपला अपने महल की तरफ़ रुखसत हुई। तेज सिंह ने बाकी रात उसी जंगल में काटी और सुबह होते ही अपनी सूरत एक गंधी की बना कई शीशी इत्र को कमर और दो एक हाथ में ले विजयगढ़ की गलियों में घूमने लगे। दिन भर इधर उधर फिरते रहे। शाम के वक्त मौका देख हरदयाल सिंह के मकान पर पहुँचे। देखा दीवान साहब लेटे हुए हैं और दो चार दोस्त सामने बैठे गप्पे उड़ा रहे हैं। बाहर भीतर खूब सन्नाटा है।
तेज सिंह इत्र की शीशियाँ लिए सामने पहुँचे और सलाम कर बैठ गए। तब कहा, लखनऊ का रहने वाला गांधी हूँ। आपका नाम सुनकर आप ही के लायक अच्छे अच्छे इत्र लाया हूँ। ये कहे एक शीशी खोल फहा बनाने लगे। हरदयाल सिंह बहुत रहमदिल आदमी थे। इत्र सूंघने लगे और फहा सूंघ सूंघ अपने दोस्तों को भी देने लगे। थोड़ी देर में हरदयाल सिंह और उसके सब दोस्त बेहोश होकर ज़मीन पर लेट गए। तेज सिंह ने सभी को उसी तरह छोड़ हरदयाल सिंह की गठरी बाँध पीठ पर ला दी और मुँह पर कपड़ा ओढ़ नौगढ़ का रास्ता लिया। राह में अगर कोई मिला भी तो धोबी समझकर ना बोला। शहर के बाहर निकल गए और बहुत तेज़ी के साथ चलकर उस खो में पहुँचे जहाँ अहमद को कैद किया था। किवाड़ खोलकर अंदर गए और दीवान साहब को उसी तरह बेहोश वहाँ रखकर मोहर की उनकी अंगूठी उंगली से निकाली, कपड़े भी उतार लिए और बाहर चले आए। बीड़ी डालने और होश में लाने की कोई ज़रूरत न समझी। तुरंत लौट विजयगढ़ आकर हरदयाल सिंह की सूरत बनाकर उसके घर पहुँचे। इधर दीवान साहब के भोजन करने का वक्त आ पहुँचा। लौंडी बुलाई। देखा कि दीवान साहब तो है ही नहीं। उनके चार पाँच दोस्त गाफिल पड़े हैं। उसे बड़ा ताजुब हुआ और एकाएक चिल्ला उठी। उसके चिल्लाहट सुन नौकर और प्यादे आ पहुँचे तथा ये तमाशा देख हैरान हो गए। दीवान साहब को उधर उधर ढूंढा, मगर कहीं न पता लगा। तीन पहर रात गुजर गई। उनके सब दोस्त जो बेहोश पड़े थे, वह भी होश में आए, मगर उनकी हालत देख हैरान थे। लोगों ने पूछा, आप लोग कैसे बेहोश हो गए और दीवान साहब कहाँ हैं? उन्होंने कहा, एक गंधी इत्र बेचने आया था, जिसका इत्र सूंघते सूंघते हम लोग बेहोश हो गए। अपनी खबर न रही, क्या जाने दीवान साहब कहाँ हैं। इसी से कहते हैं कि अमीरों की दोस्ती में हमेशा जान का जोखिम रहता है। अब कान उमेरते हैं भैया कि कभी अमीरों के संग ना रहेंगे। ऐसी ऐसी ताज्जुब भरी बातें हो रही थी और सवेरा होने ही वाला था कि सामने से दीवान हरदयाल सिंह आते दिखाई पड़े, जो दरअसल श्री तेज सिंह बहादुर थे। दीवान साहब को आते देख सभी ने घेर लिया और पूछने लगे कि आप कहाँ गए थे? दोस्तों ने पूछा, वह नालायक गंधी कहाँ गया और हम लोग बेहोश कैसे हो गए? दीवान साहब ने कहा, अरे वह चोर था, मैंने पहचान लिया, अच्छी तरह से उसका इत्र नहीं सूंघा, अगर सूंघता तो तुम्हारी तरह मैं भी बेहोश हो जाता। मैंने उसको पहचान कर पकड़ने का इरादा किया तो वह भागा, मैं भी गुस्से में उसके पीछे चला गया, लेकिन वह निकल ही गया, अफसोस।
इतने में लौंडे ने अर्ज़ किया, कुछ भोजन कर लीजिए, सबके सब घर में बूढ़ के बैठे हैं। इस वक्त सभी को रोते ही गुजरा। दीवान साहब ने कहा, अब तो सवेरा हो गया है, भोजन क्या करूँ, मैं थक भी गया हूँ, सोने को जी चाहता है। ये कहकर पलंग पर जा लेटे। उनके दोस्त भी अपने घर चले गए। सवेरे तय वक्त पर दरबारी पोशाक पहन गुप्त रीति से अय्यार का बटुआ कमर में बाँध दरबार की तरफ़ चले। दीवान साहब को देख रास्ते में बराबर दो पट्टे लोगों में हाथ उठने लगे। वे भी जरा जरा सिल हिलाक सभी के सलामों का जवाब देते हुए कचहरी में पहुँचे। महाराज अब नहीं आए थे। तेज सिंह हरदयाल सिंह की खसलत से वाकिफ थे। उन्हीं के मामूल के मुताबिक वह भी दरबार में दीवान की जगह बैठ काम करने लगे। थोड़ी देर में महाराज भी आ गए। दरबार में मौका पाकर हरदयाल सिंह धीरे धीरे अर्ज़ करने लगे, महाराज, धीराज ताबेदार को पक्की खबर मिली है कि आप चुनारगढ़ के राजा शिवदत्त सिंह ने क्रूर सिंह की मदद की है और पाँच अयार साथ करके सरकार से बेअदबी करने के लिए इधर रवाना किया है, बल्कि ये भी कहा है कि पीछे हम भी लश्कर लेकर आएँगे। इस वक्त बड़ी मुसीबत आन पड़ी है, क्योंकि सरकार में आजकल कोई अयार नहीं, नाजिम और अहमद थे, सो वे भी क्रूर के साथ हैं, बल्कि सरकार के यहाँ वाले मुसलमान भी उसी की तरफ़ मिले हुए हैं। आजकल वे अय्यार ज़रूर सूरत बदल कर शहर में घूमते और बदमाशी की फ़िक्र करते होंगे। महाराज जयसिंह ने कहा, ठीक है, मुसलमानों का रंग हम भी बेढब देखते हैं, फिर तुमने क्या बंदोबस्त किया है? धीरे धीरे महाराज और दीवान की बातें हो रही थी कि इतने में दीवान साहब की निगाह एक चौबदार पर पड़ी, जो दरबार में खड़ा छिपी निगाहों से चारों तरफ़ देख रहा था। वे गौर से उसकी तरफ़ देखने लगे। दीवान साहब को गौर से देखते हुए वह चौबदार चौकन्ना हो गया और कुछ संभल गया। बात छोड़कर दीवान साहब से कहा, पकड़ो उस चौबदार को। हुक्म पाते ही लोग उसकी तरफ़ बढ़े, लेकिन वह सिर पर पैर रखकर ऐसा भागा कि किसी के हाथ न लगा। तेज सिंह चाहते तो उस एआर को जो चौबदार बन के आया था पकड़ लेते, मगर इनको तो सब काम बल्कि उठना बैठना भी उसी तरह से करना था जैसा हरदयाल सिंह करते थे, इसलिए वह अपनी जगह से ना उठे। वह अयार भाग गया जो चौबदार बना हुआ था। जो लोग पकड़ने गए थे वो वापस आ गए।
दीवान साहब ने कहा, महाराज, देखिए, जो मैंने अर्ज़ किया था और जिस बात का मुझको डर था वह ठीक निकली। महाराज को यह तमाशा देखकर खौफ हुआ। जल्दी दरबार बर्खास्त कर दीवान को साथ ले तकलिए में चले गए। जब बैठे तो हरदयाल सिंह से पूछा, क्यों जी, अब क्या करना चाहिए? उस दुष्ट क्रूर ने तो एक बड़े भाई को हमारा दुश्मन बनाकर उभारा है। महाराज शिवदत्त की बराबरी हम किसी तरह भी नहीं कर सकते। दीवान साहब ने कहा, महाराज, मैं फिर अर्ज़ करता हूँ कि हमारे सरकार में इसमें कोई अयार नहीं। नाजिम और अहमद थे सो क्रूर ही की तरफ़ जा मिले। अयारों का जवाब बिना अयार के कोई नहीं दे सकता। वे लोग बड़े चालाक और फसादी होते हैं। हज़ार पाँच सौ की जान ले लेना उन लोगों के आगे कोई बात नहीं। इसलिए ज़रूर कोई ईमानदार अय्यार मुकर्रर करना चाहिए। पर यह भी एकाएक नहीं हो सकता। सुना है राजा सुरेंद्र सिंह के दीवान का लड़का तेज सिंह बड़ा भारी अय्यार निकला है। मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर महाराज चाहेंगे और तेज सिंह को मदद के लिए मांगेंगे तो राजा सुरेंद्र सिंह को देने में कोई हसर न होगा, क्योंकि वे महाराज को दिल से चाहते हैं। क्या हुआ अगर महाराज ने वीरेंद्र सिंह का आना जाना बंद कर दिया? अब भी राजा सुरेंद्र सिंह का दिल महाराज की तरफ़ से वैसा ही है जैसा पहले था। हरदयाल सिंह की बात सुन के थोड़ी देर महाराज गौर करते रहे, फिर बोले, तुम्हारा कहना ठीक है। सुरेंद्र सिंह और उनका लड़का वीरेंद्र सिंह दोनों बड़े लायक हैं। इसमें कुछ शक नहीं कि वीरेंद्र सिंह वीर है और राजनीति भी अच्छी तरह जानता है। हज़ार सेना लेकर दस हज़ार से लड़ने वाला है और तेज सिंह की चालाकी में भी कोई फ़र्क नहीं। जैसा तुम कहते हो वैसा ही है, मगर मुझसे उन लोगों के साथ बड़ी ही बेमुरावती हो गई है, जिसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे उनसे मदद मांगते शर्म मालूम होती है। इसके अलावा क्या जाने उनको मेरी तरफ़ से रंज हो गया हो। हाँ, तुम जाओ और उनसे मिलो। अगर मेरी तरफ़ से कुछ मलाल उनके दिल में हो तो उसे मिटा दो और तेज सिंह को लाओ तो काम चले। हरदयाल सिंह ने कहा, बहुत अच्छा महाराज, मैं खुद ही जाऊँगा और इस काम को करूँगा। महाराज ने अपनी मोहर लगाकर एक मुख्तसर चिट्ठी अपने हाथ से लिखी और अंगूठी की मोहर लगाकर उनके हवाले किया। हरदयाल सिंह महाराज से विदा हो अपने घर आए और अंदर जनाने में ना जाकर बाहर ही रहे। खाने को वहाँ ही मंगवाया। खा पी कर बैठे और सोचने लगे कि चपला से मिलके सबक हाल कह दिया जाए।
थोड़ा दिन बाकी था जब चपला आई। एकांत में ले जाकर हरदयाल सिंह ने सब हाल कहा और वह चिट्ठी भी दिखाई जो महाराज ने लिख दी थी। चपला बहुत ही खुश हुई और बोली, हरदयाल सिंह तुम्हारे मेल में आ जाएगा, वह बहुत ही लायक है। अब तुम जाओ, इस काम को जल्दी करो। चपला तेज सिंह के चलाकी की तारीफ़ करने लगी। अब वीरेंद्र सिंह से मुलाकात होगी, ये उम्मीद दिल में हुई। नकली हरदयाल सिंह नौगढ़ की तरफ़ रवाना हुए। रास्ते में अपनी सूरत असली बना ली। आगे का भाग सुनने के लिए मेरे पेज को फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।